पाँच हज़ार रुपये से शुरू हो जाते हैं ये और पच्चीस हज़ार रुपये तक इनकी टोटल जो ये था हमारा सेकंड नंबर पे dd audio की तरफ। कहीं भी जाएं तो एक बार देखिएगा ज़रूर, मतलब एक खिलौने जैसा कि डायरेक्ट फिट मॉडल है। ये वाला जो मॉडल है ना थोड़ा सा डिफरेंट, अब दिल्ली में एनसीआर में भी बहुत फेमस हो चुका है। तीन साल वारंटी के साथ है, तो इसमें एक तो ये खासियत है इसकी। हाय दोस्तों, मैं हूं ManishSharma और आप देख रहे हैं Auto Show India. आज मैं आपको बताने वाला हूं 12 बेस्ट स्पीकर्स के बारे में। अभी इंडिया में लगभग 50 ब्रांड अवेलेबल होंगे, लेकिन सारे दिखाने पॉसिबल नहीं है। लगभग 20 से ज़्यादा ब्रांड हमारे पास इस शॉप पे अवेलेबल हैं। मैं आपको उनमें से 12 दिखाने वाला हूं जो अक्सर मैं सुनता रहता हूं गाड़ियों में लगे होते हैं, तो मुझे लगता है कि ये बेस्ट रहेंगे आपके लिए। पाँच हज़ार रुपये से शुरू हो जाते हैं ये और पच्चीस हज़ार रुपये तक इनकी टोटल जो कीमत है। मैंने प्राइस वाइज इनको भी लगा रखा है, या आप मान लीजिए कि मैं कहूँगा स्टेप वन टू थ्री, आप जितना ऊपर जाना चाहें उतनी अच्छी क्वालिटी आएगी। अच्छा ये भी है, अच्छा टॉप भी है, वो आपके ऊपर है कि आप कितना स्पेंड करना चाहते हैं। कार स्टीरियो से रिलेटेड भी एक वीडियो मैंने बनाई थी जिसमें मैंने छः प्लेयर दिखाए थे जो मेरे अकॉर्डिंग बेस्ट साउंड प्रोड्यूस करते हैं, यानी कि उनको जो लगाएंगे आप तो साउंड जो आएगा ना कैबिन के अंदर वो ज़बरदस्त आता है। तो वो वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा अगर आपने नहीं देखी है। अब बात करते हैं स्पीकर की, जो मुझे लगता है बारह बेस्ट स्पीकर्स हैं पाँच हज़ार से लेके पच्चीस हज़ार की रेंज में। आप इनको कहीं से भी ले सकते हैं। Bindra Motors से लेना चाहें तो हमारा नंबर आ रहा होगा, साथ में एड्रेस वगैरह भी यहाँ आके आप ले सकते हैं। साथ में बेस्ट प्राइस वगैरह कुछ भी जानना हो तो कॉल या व्हाट्सएप पे भी अवेलेबल है।
तो शुरू करते हैं पहले बात।
अब सबसे हैं बेस टू टॉप जो स्पीकर्स को मैंने लिस्ट दी है, यानी कि जो नंबर वन पे है वो बेस है और नंबर ट्वेल्व पे है वो टॉप है। तो सबसे पहला जो मॉडल है वो है JBL का स्टेज टू। आप देख सकते हैं प्रॉपर कंपोनेंट है, यहाँ पर आपको देखेगा यहाँ पे ट्विटर है, ये क्रॉसओवर है। ये है सबसे पहला स्टेज टू JBL का, ये आप ले सकते हैं। Sony, Pioneer, JBL तीनों सिमिलर ही हैं, एंट्री लेवल रेंज में आप कोई भी लो, लेकिन पॉपुलैरिटी के मामले में JBL ज़्यादा है इनसे, तो आप JBL ले सकते हो स्टार्टिंग में। उसके बाद सेकंड ऑप्शन मैं आपको दिखा देता हूँ, वो आ जाता है अब dd audio की तरफ से। dd audio का ये जो मॉडल है ये है E C six point five B. Pricing में थोड़ा सा JBL से ऊपर होगा। एग्जैक्ट आपको किसी का भी प्राइस अगर जानना है ना, आप शॉप के नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं, विद फिटिंग प्राइजेस होते हैं, जो भी होगा भैया आपको बता देंगे। बाकी ये था हमारा सेकंड नंबर पे dd audio की तरफ से। अब आता हूं मैं थर्ड नंबर पे। थर्ड पे आ जाता है Morel का मैक्सिमो एम के टू।
इसको बहुत टाइम हो गया मार्केट में, लेकिन इसको कोई बीट नहीं कर पा रहा है अपने रेंज में, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा कंपोनेंट है। और इसको अगर आप एम्पलीफायर के साथ लगाते हैं तो इसकी आउटपुट और अच्छी खासी आ जाती है। वैसे बिना एम्पलीफायर के भी प्लग एंड प्ले में भी अच्छा चल जाता है ये। इसके बाद आ जाते हैं हम फोर्थ नंबर पे। तो चौथा आ जाता है Rainbow. ये एक जर्मन ब्रांड है, बनते वैसे देखिए सब चाइना में ही है, कोई ऐसी छुपाने वाली बात नहीं होती, क्योंकि उससे जो उनकी मेकिंग होती है वो काफ़ी कम पड़ जाती है। अगर ये जर्मनी में बनने लगा तो ये इंडिया में तो फिर इसको कोई ख़रीदेगा ही नहीं। बाकी ये Rainbow बहुत अच्छा है, थोड़ा सा मैं इसे मॉडल जो मॉडल का एम के टू था उससे ऊपर कहूँगा, तो ये भी बहुत अच्छा कंपोनेंट है, इसको भी आप लगवा सकते हैं, हमने सुन के देखा हुआ है, बहुत ही ज़बरदस्त है। इसके बाद आ जाते हैं हम पाँचवें नंबर पे। पाँचवें में आ जाता है JL Audio का सी वन सिक्स फिफ्टी। ये आपने स्पीकर अगर देखा नहीं है तो इसको कहीं भी जाएं तो एक बार देखिएगा ज़रूर, मतलब एक खिलौने जैसा लगता है क्योंकि ये अंदर से भी पूरा येलो कलर का है, बट जो साउंड के मामले में इसकी अगर मैं बात करूं तो बहुत ज़बरदस्त है, कहीं से भी ये कोई खिलौना नहीं लगता, बल्कि मज़ा आता है इसमें। तो ये था हमारा पाँचवें नंबर पर। उसके बाद बात करते हैं छठे नंबर की। छठे नंबर पे आ जाता है हमारा ये ESB audio का। ये कम लोगों ने नाम सुना होगा क्योंकि ये मार्केट में थोड़ा सा लेट आया था, लेकिन ऑडियो क्वालिटी के मामले में काफ़ी अच्छा है और जो भी इसे लेना चाहे तो Bindra Motors पे अवेलेबल है। कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्प्ले हो ही रहा होगा। ये है Morel का जो सुजुकी डायरेक्ट फिट मॉडल है। ये वाला जो मॉडल है ना थोड़ा सा डिफरेंट होता है क्योंकि ये ऐसे बना आता है जैसे कंपनी ने ही बना के दिया हो, प्रॉपर कपलर वगैरह सब कुछ इनबिल्ट है इसके अंदर, फ्रेम प्लास्टिक का। ये जो मॉडल है, ये जो मैंने थर्ड नंबर पे आपको दिखाया था उससे एक स्टेप ऊपर कह सकते हैं आप Morel वालों की तरफ से ही, बट ये काफ़ी बेटर है उससे, इसको भी आप ले सकते हैं। ये मारुति की गाड़ियाँ और Hyundai की गाड़ियों के लिए आता है, अदर मैन्युफैक्चरर के लिए नहीं आता ये। तो इस वाले को हमने सेवन्थ पोजीशन दी है। उसके बाद बात करते हैं हम एट नंबर की। तो आठवें पे आ जाता है JL Audio का सी वन सिक्स फिफ्टी एस ई। जो पहले मॉडल आपने देखा था वो सी वन सिक्स फिफ्टी था, वो येलो से कलर में था, ये उससे थोड़ा सा बेटर है। ये है एस ई मॉडल। इसके अंदर जो इसका ट्वीटर है उसका साइज भी थोड़ा सा बेटर है, सिल्क डोम ट्वीटर है ये, और इसकी आउटपुट थोड़ी और बेटर आ जाती है, तो इसको आप ले सकते हैं। इसको मैंने दिया है एट्थ रैंक। इसके बाद बात करते हैं नाइन्थ नंबर पे। तो नाइन्थ नंबर पे आ जाता है काफ़ी लोगों का फेवरेट, ये है अभी Audison ब्रांड। ये ब्रांड पहले साउथ इंडिया में बहुत चलता था, अब दिल्ली में, एनसीआर में भी बहुत फेमस हो चुका है और एक्चुअल में है भी। हर्ट्स हो गया या Audison हो गया, काफ़ी सिमिलर ब्रांड है, लेकिन मैं कहूँगा कि Audison थोड़ा सा और ज़्यादा प्रीमियम है, तो इस ब्रांड पे भी आप जा सकते हैं। इसको मैंने दिया है नाइन नंबर, जो है ए पी के वन सिक्सटी फाइव मॉडल। इसके बाद आते हैं टेंथ नंबर पे, क्या है हमारे पास, तो टेंथ नंबर पे है मेरे पास Sony का मोबाइल ईरियस वेरिएंट।
इसमें थ्री ईयर वारंटी मिलती है जो और कोई कंपनी नहीं देती। बाकी कंपनियां वन ईयर वारंटी के साथ आती हैं, ये तीन साल वारंटी के साथ है। तो इसमें एक तो ये खासियत है इसकी। बाकी Sony की जो क्वालिटी होती है उसमें ना मिठास काफ़ी होती है साउंड के अंदर, तो इसको भी आप ले सकते हैं। इसको मैंने दिया टेंथ पोजीशन। इसके बाद जो मॉडल है वो थोड़ा सा मैं कहूँगा कि मेरा फेवरेट है। ये जो मॉडल है Audison का A P K one sixty five P. one sixty five P क्या है, जो पहले वाला मॉडल दिखाया था 165, उससे एक स्टेप ऊपर है। ये प्रीमियम वेरिएंट है। इसकी जो लाउडनेस है, इसमें जो जो क्रिस्टल क्लियर आवाज़ आती है ना, वो थोड़ा मुझे लगता है कि मतलब है जिनको लाउड साउंड चाहिए उनके लिए बहुत बेटर होती है। तो इसको मैं रिकमेंड करता हूँ काफ़ी लोगों को जो थोड़ा सा हाई एंड ऑडियो लगाना चाहते हैं, तो आप ये मॉडल ले सकते हैं Audison का A P K one sixty five P. ये मैंने इलेवेंथ नंबर पे रखा है। बाकी इससे भी ऊपर एक्चुअल में जो मुझे लगा या औरों से भी जैसे मैं फीडबैक लेता हूँ, तो इससे भी ऊपर जो लोगों को लगता है वो मॉडल मैं आपको हमारे पास बेसिक था वो था JBL का, और जो सबसे टॉप मॉडल है हमारे पास वो है सी टू सिक्स फिफ्टी जो JL Audio की तरफ से है।
जो हमारे देता हूँ।
इसकी एम आर पी भी सबसे ज़्यादा है और साउंड क्वालिटी भी कह सकते हैं हम कि इसकी शायद सबसे बेटर ही होगी। मैंने इसको सुन के देखा था, मुझे बहुत अच्छा लगा है, मैं सबको रिकमेंड करता हूँ। बाकी अपनी अपनी पसंद होती है, जैसे मैंने कहा मुझे Audison ज़्यादा पसंद है, किसी को Sony ज़्यादा पसंद हो सकता है, तो आपके ऊपर है आप क्या लेना चाहते हैं, कितना स्पेंड करना चाहते हैं। तो ये बारह स्पीकर्स थे जो मैं आपको रिकमेंड करना चाहता था। इसके अलावा भी हमारे पास बहुत से अच्छे मॉडल्स हैं, जैसे कि अभी मैं यहाँ से देख पा रहा हूँ कि हमारे पास फोकैल रखा हुआ है, यहाँ पे ब्लैम रखा हुआ है, उसके अलावा केनवुड रखा है, Pioneer रखा हुआ है, मतलब बहुत सारे ऑडियो के मतलब ब्रांड्स हैं जिनमें हम समझ नहीं पाएंगे कि कौन सा सही है कौन सा नहीं है। तो जो मैंने सुने हुए थे ज़्यादातर वो मैंने आपको बताए हैं कि इन बारह में से आप कोई भी लीजिए, कहीं से भी लीजिए, जो आपको ठीक लगे, सारे ही अच्छे हैं। प्राइस मैंने आपको एक अंदाज़ा दे दिया कि पाँच हज़ार से शुरू होते थे और जैसे जैसे आप जाते जाएंगे नंबर प्राइस बढ़ता जाएगा, तो टॉप लगभग पच्चीस हज़ार का ये है। बेस्ट प्राइस के लिए आप इसके Bindra Motors पे कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं। और ऐसी कोई और वीडियो आप देखना चाहें तो मुझे ज़रूर बताएं। Thanks for watching.